हेलो स्टूडेंट्स, आज आप सीखने जा रहे हैं computer के अंदर folder ko hide करना है। तो folder ko hide कैसे करते हैं वो आज हम यहाँ पर इस वीडियो में जानेंगे। ओके, तो सबसे पहले आपको folder ko hide करने के लिए folder के ऊपर माउस से राइट क्लिक करना है और राइट क्लिक करने के बाद आपके सामने शो हो रहा है यहाँ पर प्रॉपर्टीज़ ऑप्शंस। तो इस प्रॉपर्टीज़ ऑप्शन पे आपको यहाँ पर क्लिक करना है एंड हिडन ऑप्शन पे आपको यहाँ पर क्लिक करना है। ओके, जैसे हिडन पे क्लिक करा तो आपसे ओके के लिए पूछ रहा है, आप यहाँ से ओके पर क्लिक करें। तो जैसे आपने ओके करा तो फ्रेंड्स आपका folder यहाँ पर हाइड हो चुका है। तो इस टाइप हम यहाँ पर folder को हाइड कर सकते हैं। अब बात यह आती कि folder को तो हमने हाइड कर दिया, लेकिन रिटर्न folder को कैसे डेस्कटॉप पर शो कराना है, तो उसके लिए आपको सबसे पहले एक माई computer पे जाना है। कहाँ जाना है आपको? माई computer पे जाना है आपको, ठीक है। माई computer पे यहाँ पर आपको क्लिक करना है और computer पे क्लिक करने के बाद आपको जाना है फाइल ऑप्शंस पर। फाइल पे जाने के बाद आपके सामने ऑप्शन शो होगा change folder and search options, यहाँ पर आप क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जाना है व्यू ऑप्शंस पर। व्यू ऑप्शंस पे आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद आपके सामने ऑप्शन शो हो रहा है यहाँ पर डोंट शो हिडन फाइल, यानी कि हिडन करी हुई फाइल आपकी शो यहाँ पर नहीं हो रही है। तो हमें क्या कराना है, आपको यहाँ पर शो कराना है। तो कहाँ क्लिक करना होगा आपको? शो हिडन फाइल पर। ओके, इस पर क्लिक करके आपको यहाँ पर ओके क्लिक करना है। और जैसे हमने ओके क्लिक करा तो देखो फ्रेंड्स हमारा यहाँ पर रैम यानी कि राम नाम का folder आपका शो हो गया डेस्कटॉप पर। लेकिन इसको पूरा हाईलाइट करने के लिए आपको रिटर्न लेफ्ट क्लिक करना है माउस से folder के ऊपर और वापस आपको प्रॉपर्टीज़ ऑप्शन पे जाना है। जहाँ से आपने folder को हिडन करा था उसी ऑप्शन को वापस अनटिक कर दें आप और ओके कर दें। ओके, तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा folder पूरी तरीके से शो हो रहा है। ओके, तो आप किसी भी folder को इसी प्रकार हाइड कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको folder हाइड करना अच्छे से समझ आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना ना भूलें। ओके।